Hiii guys, तो आज हम करेंगे अलंकार। अलंकार में आपके काफ़ी सारे हैं जो शब्द अलंकार है और अर्थ अलंकार के अंडर में आते हैं। तो इसमें क्या होता है, मैं अलंकार में आपको साथ में जो उसको english में कहते हैं सिमली मेटाफोर वगैरह ये सब भी बताती जाऊंगी, क्योंकि मे बी अगर आपने english में कर रखा होगा तो आपको hindi में करने में आसानी होगी, ठीक है। तो जैसे कि आप देख रहे हो, शब्द अलंकार में आता है अनुप्रास, यमक, श्लेष, और अर्थालंकार में आता है उत्प्रेक्षा, रूपक, उपमा, अतिशयोक्ति और मानवीकरण, ठीक है। इसके अलावा एक वो ऑक्सीमोरॉन वगैरह भी होता है, तो मैं आपको वो भी कराऊंगी। तो हम लाइन वाइज चलते हैं। सबसे पहले हम करते हैं अनुप्रास अलंकार, ठीक है। तो अनुप्रास को english में क्या कहते हैं? एलिट्रेशन। अगर किसी ने जवाब दिया तो सही आंसर है। अनुप्रास अलंकार एलिट्रेशन होता है। और इसका मतलब होता है कि जब एक कॉन्सोनेंट होता है वो बार बार ही एक सेंटेंस में आता है या एक लाइन में आता है, दोहे में आता है, उसको हम वहाँ पे हम बोलते हैं कि वहाँ पे अनुप्रास अलंकार यूज़ हुआ है, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल लो, घेर घेर घोर गगन, ठीक है। तो इसमें घेर घेर घोर गगन में जो ये घ है ये तीन बारी रिपीट हुआ है, तो यहाँ पे हमारा अनुप्रास अलंकार आया है, ठीक है। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट जो हमारा अलंकार है वो है यमक। तो यमक और श्लेष में बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो मैं वो दोनों एक साथ यहाँ पे लिखती हूँ। तो सबसे पहले यमक को कहते हैं होमोनिम। और यमक में क्या होता है, यमक में एक ही वर्ड को, एक वर्ड रिपीट होगा और हर बार उसका जो मीनिंग है वो अलग होगा, ठीक है। मतलब कि एक ही वर्ड को आप बार बार लिखोगे और हर बार उसका जो मीनिंग है वो डिफरेंट होता चला जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, ये बहुत जो छोटे में हम ये गाना सुनते थे कि सजना है मुझे सजना के लिए, ठीक है। तो ये वैसे फनी है, पर इसमें जो सजना सजना है तो एक जगह सजना का मतलब हो गया जो आप सबके पप्पा लोग हैं वो, ठीक है, ठीक है। तो मतलब अगर मान लें हमारी मम्मी इस मूवी में गाने में हीरोइन है, तो हमारी मम्मी हो गई सजनी, हमारे पप्पा हो गए मम्मी के सजना, और दूसरा हो गया जो मम्मी सज रही है, ठीक है। तो ये हो गया आपका यहाँ पे यमक अलंकार, ठीक है। तो मतलब मज़ा आ जाए अगर दोनों सजना के मीनिंग अलग हो जाएं, पर फिर वही है कि गाना ही उसी तरीके से लिखा हुआ है कि आगे पहले मुझे लिखा है फिर के लिए लिखा है, तो उससे हम मतलब उसका समझ सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ में मैं श्लेष अलंकार भी समझाती हूँ। श्लेष अलंकार में क्या होता है, जहाँ पर यमक में एक ही वर्ड रिपीट हो रहा होता है और हर बार उसके मीनिंग अलग होते हैं, श्लेष में वर्ड एक ही रहता है पर एक वर्ड ही बहुत सारे मीनिंग डिक्टेट कर देता है, ठीक है। और श्लेष को हम पन कहते हैं, और इसमें एक ही, एक वर्ड ही एक बार यूज़ होता है और उसका मीनिंग बहुत सारा निकल आता है, ठीक है। यमक में एक वर्ड आप बहुत बार यूज़ करते हो और हर बार उसका मतलब अलग होता है, पर श्लेष में वो एक वर्ड ही इतने सारे काफ़ी सारे मतलब निकाल लेता है, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, मधुबन का छत्ता देखो, सूखी इसकी कितनी कलियाँ, ठीक है। Of course speed of sound is faster than speed of writing, तो कोई बात नहीं। तो मधुबन का छत्ता देखो, सूखी इसकी कितनी कलियां में जो मधुबन है, इसमें जो राइटर है, कवि यह बताना चाह नहीं, कवि का उपरोक्त पंक्ति से यह अर्थ है कि, ऐसे पेपर में लिखते थे ना कि कवि यह बताना चाहते हैं कि मधुबन का मतलब हो गया गार्डन, ठीक है। और यहाँ पे जो कलियां हैं, कलियों से इन्होंने मतलब निकाला है जो फ्लावर होते हैं उसके अलावा बच्चे, ठीक है। मतलब वो बच्चों की तरफ इशारा कर रहे हैं कि काफ़ी बच्चे सूख गए, इसके अंदर काफ़ी बच्चे मुरझा गए हैं, कोई बच्चा उदास है, ठीक है। ये दो मतलब निकल रहे हैं, ये श्लेष होता है और ये इसका डिफरेंस होता है यमक और श्लेष का। नेक्स्ट जो अलंकार है वो है उत्प्रेक्षा अलंकार, और इसको हम इमेजिनेशन मेटाफर कहते हैं। और इसमें जो आपके जो बेसिक वर्ड यूज होते हैं ना, जिससे आपको पता लग पाए कि ये इस सेंटेंस में तो यही लगा हुआ है उत्प्रेक्षा अलंकार, वो है मनो, मानु, मनु, मनो, मानो, जनु, जानो, जानहु, ज्यों, त्यों। और इनका मतलब क्या है कि जैसे ही ऐसे हुआ वैसे ही ये हो गया, जैसे ही हो रहा है मानो ये ऐसे होता होगा, ठीक है, मानो या ना मानो, ऐसे वाले वर्ड्स हैं सारे। ये ये जो दोहे का वो होता है ना, संस्कृत या कौन सी भाषा यूज़ होती है दोहे में, उस वाले उसमें लिखा हुआ है। जैसे ये मानो है ना, मानो तो हिंदी में है, पर ये मनो, मनु, मनु, मनुहु, जनो, जनु, जानहु, ये सारे कोई दूसरी भाषा है जो मुझे पता नहीं है, मे बी हिंदी ही हो, क्योंकि जो दोहे में यूज़ होती है वो ऐसी वाली है कि एग्जाम्पल से देते हैं। एग्जाम्पल है, उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने लगा उसका, मानो हवा के जोर जोर से सोता हुआ सागर जागा, ठीक है। तो अब इन चार लाइनों में तुम्हारे को कुछ नहीं देखना, तुमको सिर्फ ये देखना है कि उसमें तीसरी लाइन में लिखा हुआ है मानू, मानो, तो मानो जहाँ पे यूज़ हो रहा है वो सीधा सीधा हो जाएगा आपका उत्प्रेक्षा अलंकार, ठीक है। तो इसमें आपको टाइम नहीं लगाना, उत्प्रेक्षा अलंकार में सीधा आपको ये जनो, मनो, तनु, मनु ढूंढना है कि जैसे ही ये हुआ वैसे ही ये हो गया। ऐसा ये होता है कि मानो ऐसा सा हो, कि मतलब कि उसका गुस्सा गुस्सा इतना भयंकर है मानो अभी ज्वाला फट के बाहर आएगी, ठीक है। तो ये उत्प्रेक्षा अलंकार है। नेक्स्ट अलंकार हमारा उपमा है, ये सबसे कॉमन है, सिमिली। तो ये आपने सुना ही होगा, उपमा जो english में हम सिमिली यूज़ करते रहते हैं। स्माइली तो नहीं बोलते ना इसको, बस पोपट हो जाएगा, सिमिली ही है, उमिली उमिली, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें कोई भी इंसान या वस्तु को हम कंपेयर करते हैं विथ फेमस वस्तु या जो इंसान है उनसे, ठीक है। बेसिकली अगर किसी की तारीफ़ करनी होती है तो जो कि आजकल इंस्टा पे होता है, he is the goat, she is the goat, ठीक है। तो बकरा नहीं होता है वो, अगर किसी को पता ना होता वो ग्रेटेस्ट ऑफ all टाइम होता है, क्योंकि गूगल करा हुआ है मैंने, ठीक है। इसके चक्कर में हमारा उपमा निकल गया। तो यहाँ पे लिखा हुआ सीधा सीधा ताजमहल सा घर, तो ताजमहल बहुत फेमस है, घर नहीं है तो घर यहाँ पे ये ताजमहल सा घर क्या हो गया आपका उपमा, ठीक है। तो रूपक है, रूपक को हम कहते हैं मेटाफर। उत्प्रेक्षा इज इमेजिनेशन मेटाफर, जिसमें जनो मानो तनु मनु लगा होता है। और रूपक में क्या होता है आपका, रूपक में आपको रिजेम्बलेंस सजेस्ट करते हैं, लेकिन वो रिजेम्बलेंस को आपको लिटरली नहीं लेना होता है, ठीक है। मतलब वो बस कहने वाली बात है, सॉर्ट ऑफ ऐसा होता है, ठीक है। जैसे कि मैंने राम रतन धन पायो, ठीक है, मतलब क्या है, मैंने राम जैसा रतन पाया है, मतलब कि गॉडेस फिगर और रतन भी, मतलब भगवान को भी कंपेयर कर, रतन मतलब कि ज्वेल से, जो कि बहुत मतलब जो दुर्लभ हो ऐसा, तो मैंने राम रतन जैसा धन पाया है, ठीक है, ऐसे वाला। नेक्स्ट आपका जो अलंकार है वो है अतिशयोक्ति, जिसको हम कहते हैं हाइपरबोले। और हाइपरबोले जैसे कि तेज बोले, हाइपरबोले इसका मतलब कि ज़्यादा बोले, एग्जैगरेट करके बोले, जिसमें आप एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग को दर्शाते हो, ठीक है। अतिशयोक्ति से तो तुम समझ ही गए हो, मतलब बाकी चीज़ों का नाम भी उनको ऐसे रखना चाहिए था जिससे बोल के ही पता लग जाए। खैर कोई नहीं, अतिशयोक्ति मतलब कि ज़्यादा ही बोल रहे हो तुम, एग्जैगरेट करके बता रहे हो, और ये जैसे दोस्तों में होता है। तो इसका एग्जाम्पल है दिल बादल बने आंखें बहने लगी, ठीक है। तो दिल क्या बन गए, बादल, और आंखें बहने लगी, मतलब जो इक्का दुक्का आंसू निकला होगा उसको इन्होंने बोल दिया सीधा झरने की तरह बहने लगे, ठीक है। मे भी बहा होगा पर पता नहीं, हमको तो बेइज्जती मारनी है। नेक्स्ट है आपका मानवीकरण। तो मानवीकरण भी सही है, मानव से आप समझ जाओ पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन में क्या होता है, ये किसी भी निर्जीव जो चीज़ है उसको सजीव से कंपेयर करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, फूल हंसे कलियां मुस्काई, तो इसमें क्या हो गया, फूल हंस रहे हैं और कलियां मुस्कुरा रही हैं, जो कि आपको समझ ही आ रहा होगा पढ़ के ही। फूल निर्जीव है और हंसना और मुस्कुराना सजीव होता है, तो इसमें यही होता है, ठीक है। मानवीकरण कर देते हैं ये कि कोई भी नॉन लिविंग थिंग को लिविंग में चेंज कर देते हैं। फिर है आपका ध्वनि सूचक, ओनोमेटोपोइया, मस्त वर्ड है, किसी भी दोस्त का नाम रख सकते हैं ओनोमेटोपोइया, जिन्हें मेरा दिल लुटिया, ओनोमेटोपोइया, ठीक है। Sound of different birds, animals या ऑब्जेक्ट, तो ध्वनि सूचक कहते हैं इसको, और हिंदी से इसका नाम इजी है। तो ध्वनि सूचक में बेसिकली क्या होता है कि किसी भी, कोई भी चीज़ आवाज़ कर रही है ना, उसको, वो उसमें ये मेटाफोर है। तो अगर आपको कोई भी सेंटेंस आ रहा है कि थरथराने लगा, गड़गड़ाने लगा, तो उसमें ओनोमेटोपोइया यूज़ हो रखा है, ठीक है। जैसे कि टिमटिमाना, एक ट्विंकल करना एक साउंड है, तो ये आपका ओनोमेटोपोइया है, ध्वनि सूचक अलंकार लगा हुआ है। थरथराना जिसको शेक या ट्रेमल कहते हैं, तो यहाँ पे भी आपका ध्वनि सूचक लगा हुआ है, ठीक है।
फिर लास्ट है कि ऑक्सीमोरोन है, तो ये english में ऑक्सीमोरोन हम यूज़ करते हैं, hindi में विरोधाभास कहते हैं इसको। तो ये श क्यों लिख दिया मैंने, सॉरी यार, विरोधाभास है, पता नहीं अभी भी श क्यों नहीं, स ही, श ही लिखा रहेगा, कोई नहीं। यहाँ पे षटकोण वाला श नहीं आएगा, यहाँ पे स आता है, इसको हम ऑक्सीमोरॉन कहते हैं, कहते हैं। और इसमें क्या होता है, इसमें जो भी आपके डिफरेंट मीनिंग होते हैं ना, जो उल्टे मीनिंग होते हैं, अपोजिट क्वालिटीज़ होती हैं, वो वाला चीज़ आता है, ठीक है। जैसे कि जिंदा लाश, तो जिंदा होता तो लाश क्यों होता, और अगर लाश है तो जिंदा क्यों है, ठीक है, दोनों चीज़ें स्केरी हैं। तो इसमें आपके ऐसे एग्जाम्पल आते हैं जिसमें विरोध करते हो आप, ठीक है। तो बस यही एग्जाम्पल था। और इसके बाद ये चार आपका टेस्ट है। विमल वाणी ने वाणी ली, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, तीन बेर खाती थी, तीन बे, वो तीन बेर खाती है, ऐसे करके है, और फूल सी बच्ची। तो इन चारों को आप कमेंट बॉक्स में बताओ कि ये चारों कौन से कौन से अलंकार हैं, और आप हेल्प ले सकते हो बाकी, ठीक है। बाय।